Hello बच्चों, please like, share and subscribe our channel. It's time to learn everything.
आस पास के padarth. निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ हैं? कुर्सी, वायु, स्नेह, गंध, घृणा, बादाम, विचार, शीत, शीतल पेय, इत्र की सुगंध। उत्तर, कुर्सी, वायु, बादाम और शीतल पेय पदार्थ हैं क्योंकि इनका द्रव्यमान होता है, ये स्थान घेरते हैं। प्रश्न दो, निम्नलिखित परीक्षण के कारण बताएं। गर्मा गर्म खाने की गंध कई किलोमीटर दूर कई मीटर दूर से आपके पास पहुंच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की महक लेने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है। क्या इसका कारण बताओ। गर्मा गर्म खाने के कणों का तापमान अधिक होने के कारण इसकी गतिज ऊर्जा बहुत अधिक हो जाती है। अधिक गतिज ऊर्जा होने के कारण भोजन के सुगंध का कण हवा के कणों के साथ मिलकर कम समय में ज़्यादा दूरी तय कर सकता है, जबकि ठंडे खाने का उष्ण नगण्य होने के कारण, नगण्य ना के बराबर होने के कारण उससे निकलने वाली खुशबू के कणों में गतिज ऊर्जा का बहुत ही कम होती है, अतः वह ज़्यादा दूर तक नहीं पहुंच पाते। इसलिए गर्मा गर्म खाने की खुशबू दूर तक जाती है और ठंडे खाने की खुशबू लेने के लिए हमें उसके पास जाना पड़ता है। स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे पदार्थ का कौन सा गुण प्रेषित होता है? यह इसलिए हो पाता है क्योंकि पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। यदि पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान नहीं होता तो गोताखोर पानी को नहीं काट पाता। द्रव के कणों के बीच में आकर्षण बल ठोस की तुलना में कम होता है, इसलिए स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी को आसानी से काट पाता है। अगला प्रश्न, पदार्थ के कणों की क्या क्या विशेषताएं होती हैं? प्रत्येक पदार्थ कणों के मिलन से बनता है। प्रत्येक पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, इतने छोटे कि उनकी छोटे आकार की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। उनकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। नंबर दो, तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। नंबर तीन, पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यह आकर्षण बल अलग अलग पदार्थों में अलग अलग होता है। पदार्थ के कण स्वयं अंतः मिश्रित हो जाते हैं। पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, उनमें गतिज ऊर्जा भी होती है। अगला प्रश्न, किसी घनत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। घनत्व बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें।
बढ़ते हुए क्रम में लगाना है इनको। वायु, चिमनी का धुआं, शहद, जल, चौक, रुई और लोहा। उत्तर, चिमनी का धुआं, वायु, रुई, जल, शहद, चौक और लोहा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। संपीड्यता, तरलता, बर्तन में गैस का भरना, आकार, गतिज ऊर्जा एवं घनत्व एवं घनत्व। उत्तर, संपीड्यता यह पदार्थ का वह गुण है जिससे बल लगाए जाने पर उसके आयतन में परिवर्तन होता है। तरलता यह पदार्थ के बहाव की क्षमता है। बर्तन में गैस का भरना, बर्तन में गैस भरने पर यह उसी का आकार ले लेता है। आकार स्पष्ट सीमाएं होती हैं। गतिज ऊर्जा पदार्थ के कणों के निरंतर गतिशील होने के कारण इनमें गतिज ऊर्जा होती है। घनत्व, घनत्व बराबर पदार्थ का द्रव्यमान बटे पदार्थ का आयतन। ठोसों का घनत्व उच्च, द्रवों का कम तथा गैसों का घनत्व सबसे कम होता है। सबसे ज़्यादा घनत्व किसका होता है? ठोस का, फिर द्रव का, और सबसे कम किसका होता है? गैस का। कारण बताइए। गैस पूरी तरह उस बर्तन को भर देती है जिसे इसमें रखते हैं, इसका क्या कारण है? गैस के कणों की स्थिति बहुत ढीली होती है, उनके बीच रिक्त स्थान बहुत अधिक होता है, उनमें आकर्षण बल ना के समान होता है और वे तीव्र गति से सभी दिशाओं में इधर उधर गति कर सकते हैं। उनका निश्चित आयतन भी नहीं होता, इसलिए गैस पूरी तरह से उस बर्तन को भर देती है जिसमें इसे रखते हैं। गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है। उत्तर, गैस के कारण तेज गति से सभी दिशाओं में इधर उधर भागते हैं, जिसके कारण वे एक दूसरे से टकराते हैं और बर्तन की दीवारों से और ज़्यादा बल से टकराते हैं, इसलिए गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है। लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है। एक लकड़ी की मेज का आकार निश्चित आकार और आयतन होता है, जो कि ठोस पदार्थ का विशेष गुण है, अतः लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है। अगला, हवा में हम आसानी से अपना हाथ चला सकते हैं, लेकिन एक ठोस लकड़ी के टुकड़े में हाथ चलाने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ता है। दक्ष, निपुण। उत्तर, हवा एक गैस है जिसके कारण हवा के कणों के बीच आकर्षण बल नगण्य होता है, जिससे कारण जिसके कारण गैस के कण आपस में नहीं जुड़े रहते, जबकि ठोस के कणों के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है, जिसके कारण ठोस के कण आपस में अत्यधिक मजबूती से जुड़े तथा संपीड़ित होते हैं। यही कारण है कि हवा में हम आसानी से अपना हाथ चला सकते हैं, लेकिन एक लकड़ी के टुकड़े में हाथ चलाने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ेगा। अगला, सामान्यतः ठोस पदार्थ की अपेक्षा द्रवों का घनत्व कम होता है, लेकिन आपने बर्फ के टुकड़े को पानी में तैरते हुए देखा होगा। पता लगाइए ऐसा क्यों होता है। उत्तर, बर्फ जो ठोस होता है तथा जल के अणुओं के बीच रिक्त स्थान होता है, जिसके कारण पानी की तुलना में बर्फ हल्का होता है। यही कारण है कि बर्फ का टुकड़ा जल में तैरता रहता है।
पदार्थ किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान स्थिर क्यों रहती है? उत्तर, किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर रहता है क्योंकि उसमें दी गई ऊष्मीय ऊर्जा का प्रयोग पदार्थ की अवस्था को बदलने में होता है। प्रश्न, वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तन करने के लिए कोई विधि सुझाइए। वायुमंडलीय गैसों को किसी बंद बर्तन में बंद करके और दाब बढ़ाकर तथा तापमान कम करके द्रव में बदला जा सकता है। गर्म शुष्क दिन में कूलर अधिक ठंडा क्यों होता है? कूलर अपने आसपास की नमी को बढ़ा देता है। वायु उपस्थित जल के कणों का आसपास के वाष्प उष्मा में उष्मा से वाष्पीकरण होता है। गर्म शुष्क दिन में वातावरण में नमी का स्तर बहुत कम होता है, जिसके कारण वाष्पीकरण का दर बढ़ जाता है। वाष्पीकरण की तीव्र गति के कारण कूलर अच्छी तरह काम करता है, इसलिए गर्म शुष्क दिन में कूलर अधिक ठंडा करता है। गर्मियों में घड़ों का पानी ठंडा क्यों रहता है? घड़ों में छोटे छोटे रंध्र होते हैं, छिद्र होते हैं, जिससे घड़ों में भरा पानी रिसता रहता है। बाहर रिसे हुए पानी का सतह क्षेत्र बढ़ जाता है, जिसके कारण तेजी से वाष्पन होता है। वाष्पन से ठंडक उत्पन्न होती है और बर्फ और घड़े में रखा पानी ठंडा हो जाता है। एसीटोन, पेट्रोल या इत्र लगाने पर हमारी हथेली ठंडी क्यों हो जाती है? एसीटोन, पेट्रोल या इत्र कम तापमान पर वाष्पीकृत हो जाते हैं। जब कोई एसीटोन, पेट्रोल या इत्र हथेली पर डालता है तो इसके कण हथेली या उसके आसपास से ऊर्जा प्राप्त कर लेते हैं तथा वाष्पीकृत हो जाते हैं, जिससे हथेली ठंडी हो जाती है। कप की अपेक्षा प्लेट में हम गर्म दूध या चाय जल्दी क्यों पी लेते हैं? प्लेट की सतह क्षेत्र कप की अपेक्षा अधिक होती है। सतही क्षेत्र बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर भी बढ़ जाती है, जिस कारण गर्म दूध या चाय जल्दी ठंडा हो जाता है और उसे हम जल्दी पी लेते हैं। गर्मियों में हमें किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए? गर्मियों में हमें सूती कपड़े पहनने चाहिए क्योंकि ये पसीने का अच्छा अवशोषक होता है। अवशोषक सोख लेना। सूती कपड़े में पसीना अवशोषित होकर वायुमंडल में आसानी से वाष्पीकृत हो जाता है। वाष्पीकरण किसे प्रस्तुत ऊष्मा से बराबर ऊष्मीय ऊर्जा हमारे शरीर से अवशोषित हो जाती है, जिससे हमारा शरीर शीतल हो जाता है। इसीलिए हमें गर्मियों में कैसे कपड़े पहनने चाहिए? सूती कपड़े। निम्नलिखित परीक्षणों के कारण लिखें। नेफ्थलीन को रखा रखा रहने देने पर यह समय के साथ कुछ भी ठोस पदार्थ छोड़े बिना अदृश्य हो जाती है। कैसे? नेफ्थलीन को रखा रहने देने पर यह समय के साथ कुछ भी ठोस पदार्थ छोड़े बिना अदृश्य हो जाती है, क्योंकि उनका आसानी से ऊर्ध्वपतन हो जाता है। इसके कारण नेफ्थलीन ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में आसानी से परिवर्तित हो जाती हैं।
हमें इत्र की गंध बहुत दूर बैठे हुए भी पहुंच जाती है, क्यों? पदार्थों के कण निरंतर गतिशील हैं। इत्र की सुगंध वायु के माध्यम से परासरण के कारण स्वयं आसपास के वातावरण में फैल जाती है, जिस कारण उसे कई मीटर दूर से सूंघा जा सकता है। निम्नलिखित पदार्थों को उनके कणों के बीच बढ़ते हुए आकर्षण के अनुसार व्यवस्थित करें। जल, चीनी और ऑक्सीजन। ऑक्सीजन, जल और चीनी। निम्नलिखित तापमानों पर जल की भौतिक अवस्था क्या है? पच्चीस डिग्री, जीरो डिग्री और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। पच्चीस डिग्री पर द्रव अवस्था, जीरो डिग्री पर ठोस अवस्था और सौ डिग्री सेल्सियस पर वाष्पन या उबलना। पुष्टि हेतु कारण दें। जल कमरे के ताप का पर द्रव है, लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस है, क्यों? जबकि दोनों एक ही तापमान में है। जल कमरे के ताप पर द्रव है क्योंकि इसमें तरलता होती है, इसका निश्चित आकार नहीं है लेकिन निश्चित आयतन होता है, इसलिए उसी बर्तन का आकार लेता है जिसमें यह रखा जाता है। लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस है क्योंकि यह कठोर होती है तथा इसका निश्चित आकार होता है। दो सौ तिहत्तर के पर बर्फ को ठंडा करने पर तथा जल किसी तापमान पर ठंडा करने पर शीतलता का प्रभाव अधिक क्यों होता है? दो सौ तिहत्तर केल्विन पर बर्फ में जल की अपेक्षा कम ऊर्जा होती है। जल में अतिरिक्त संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा होती है, इसलिए दो सौ तिहत्तर केल्विन पर बर्फ की तुलना में जल में शीतलता का प्रभाव अधिक होता है। उबलते हुए जल तथा ताप में से जलने की तीव्रता किस में अधिक महसूस होती है? भाप पर जल तीन सौ तिहत्तर के पर उबलता है तो तीन सौ तिहत्तर के में वाष्प में बदल जाता है। उसे पाँच सौ छत्तीस कैलोरी गर्म ऊष्मा की आवश्यकता होती है। उबलते जल में गुप्त ऊष्मा भी सम्मिलित होती है। के यहाँ पर कैलोरी का मात्रक है। अगले वीडियो में हम क्या Hamare Aas Paas ke padarth शुद्ध हैं पाठ के prashn Uttar करेंगे।
Please like, share and subscribe my channel. It's time to learn everything. Over and out. Bye.